Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 15.3 से क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। Draw a graph for the following. इनके ग्राफ बनाने हैं आपको। पहला जो पॉइंट है, इसमें साइड ऑफ स्क्वायर सेंटीमीटर में दे रखा है और पेरीमीटर दे रखा है, यानी किसी स्क्वायर का साइड दी हुई है और उसकी साइड्स के हिसाब से उनका जो पेरीमीटर है वो इंफॉर्मेशन आपको दे रखी है। इस इंफॉर्मेशन को आपको ग्राफ पे प्लॉट करना है। तो साइड ऑफ स्क्वायर को मैं ले लूंगा एक्स एक्सिस पे और यहाँ जो स्केल मैं लूंगा वो एक यूनिट को एक सेंटीमीटर के बराबर ले लूंगा। यहाँ देख रहे हैं आप, एक दो तीन चार, एक एक का गैप है ना, तो यहाँ मैंने स्केल ये ले लिया है एक यूनिट एक सेंटीमीटर। वाई एक्सिस के ऊपर मैं पेरीमीटर को ले लूंगा, ये भी सेंटीमीटर में ही आएगा, लेकिन जो स्केल मैं यहाँ लूंगा वो एक यूनिट को फोर के बराबर ले लेता हूँ। मैंने फोर फोर का गैप रख लिया यहाँ पे। अभी वैल्यूज पुट करते हैं। तो जिस स्क्वायर की साइड टू है उसका पेरीमीटर एट होगा। तो मैं टू पे जाऊंगा, साइड वाले एक्सिस पे मैं टू पे जाऊंगा और फिर पेरीमीटर वाले एक्सिस पे मैं एट तक ऊपर की तरफ चलूंगा ऐसे, और जहां बिल्कुल एट आ जाएगा वहां पे मैं ये प्लॉट कर दूंगा। तो ये वैल्यू हो जाएगी मेरी टू एट। अगर आपके कोऑर्डिनेट्स लिखने हो तो ये टू एट हो गया। पहले हम एक्स लिखते हैं फिर हम वाई लिखते हैं। सेकंड देखते हैं थ्री और ट्वेल्व। तो एक्स एक्सिस पे यानी साइड ऑफ स्क्वायर वाले एक्सिस के ऊपर मैं थ्री पे जाऊंगा और फिर पेरीमीटर वाले एक्सिस पे ट्वेल्व तक मुझे चढ़ना है ऐसे। यहां मैंने ट्वेल्व देखा, यहां पे इसके सामने ये है। तीसरी वैल्यू है थ्री पॉइंट फाइव और फोर्टीन। तो साइड पे मैं थ्री पॉइंट फाइव देखूंगा तो थ्री और फोर के बीच में थ्री पॉइंट फाइव आएगा और यहां से मैं चलना शुरू करूंगा और फोर्टीन तक मुझे चलना है। और फोर्टीन भी मुझे यहां समझना होगा क्योंकि डायरेक्ट फोर्टीन यहां नहीं लिखा हुआ है, क्योंकि मैंने एक कॉलम को फोर के बराबर ले रखा है, तो इसका हाफ हो गया टू के बराबर। तो ट्वेल्व में जब टू जोड़ेंगे तो ये फोर्टीन हो गया। तो यहाँ फोर्टीन है और यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव है। थ्री पॉइंट फाइव से मैं ऐसे चलना शुरू करता हूँ और जहाँ फोर्टीन के सामने बिल्कुल ये वैल्यू आएगी ये हो जाएगी थ्री पॉइंट फाइव और फोर्टीन। नेक्स्ट फाइव है तो साइड पे मैं फाइव पे जाता हूँ और पेरीमीटर इसका ट्वेंटी है, तो यहाँ से चलना शुरू करूँगा और बिल्कुल वाई एक्सिस के पैरेलल चलूँगा, जो ट्वेंटी के सामने जो वैल्यू आएगी यही मेरा पॉइंट होगा। सिक्स ये साइड है, यहाँ से मुझे चलना है ऊपर की तरफ और ट्वेंटी फोर तक चलना है। तो चलते हैं ऐसे सीधे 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 गए, जहां ट्वेंटी फोर आ जाएगा वहीं पे आपका ये पॉइंट होगा। तो ये तो होगी इनकी प्लॉटिंग। ग्राफ बनाने के लिए इसे सीधा जोड़ देते हैं क्योंकि पॉइंट्स मेरे बिल्कुल सीधे आ रहे हैं, ये एक ही लाइन के ऊपर आ रहे हैं। तो जब इस तरह का ग्राफ बनता है ना आपका, तो उसे लीनियर ग्राफ बोलते हैं। सारे के सारे पॉइंट्स एक ही लाइन के ऊपर आ रहे हैं। यहाँ पे क्वेश्चन में भी आपसे पूछा है is it a linear graph, तो आप कह देंगे yes, yes it is a linear graph.
अगर ये पॉइंट्स एक बिल्कुल एक सीधी लाइन में नहीं आते ना तो इसका आंसर आपका फिर नो होता। चलिए सेकंड पॉइंट देखते हैं इसका। सेकंड पॉइंट में जो दे रखा है साइड ऑफ स्क्वायर दे रखी है और उसका एरिया दे रखा है। अब जब स्क्वायर की साइड टू है तो टू टू ज़ार फोर, फोर उसका एरिया हो गया। अगर स्क्वायर की साइड थ्री है तो थ्री थ्री ज़ार उसका एरिया नाइन हो गया। इसी तरह से फोर फाइव सिक्स साइड दे रखी है और उनका एरिया दे रखा है। इसका भी आपको ग्राफ बनाना है। तो नीचे वाले एक्सिस को मैं ले लेता हूँ साइड ऑफ स्क्वायर, ये सेंटीमीटर में है। यहाँ स्केल मैंने वही लिया है कि एक ब्लॉक की लेंथ को वन के बराबर लिया है, वन सेंटीमीटर। तो one two three four five six. और ऊपर यहाँ वाई एक्सिस पे मैंने ले लिया है एरिया, ये सेंटीमीटर स्क्वायर के अंदर है। इसका स्केल मैंने लिया है एक यूनिट को, एक यूनिट जो लेंथ है इसे मैंने फाइव के बराबर ले लिया है, यानी फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर के बराबर। अब यहाँ पे जब एरिया में आपने ये एक यूनिट फाइव लिया है ना, तो इसमें आपको ये समझना होगा कि एक यूनिट के अंदर ऐसे छोटे-छोटे डिवीजन्स होते हैं टेन, तो जो दो डिवीजन होंगे ना आपके, वो मिलकर एक वैल्यू बनाएंगे वन। आगे ध्यान रखना, जब हम वैल्यू पुट करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। शुरू करते हैं। टू है और ये फोर है, स्क्वायर की साइड टू है और एरिया फोर है। तो फोर देखने के लिए मुझे छोटे-छोटे जो डिवीजन्स है ना, ये मुझे एट डिवीजन्स लेने पड़ेंगे। तो एट डिवीजन्स मेरे पूरे होंगे। यहाँ फाइव हो गया, सिक्स सेवन एट यहाँ पे। सेकेंड वैल्यू थ्री और नाइन, तो साइड तो है थ्री और अब मुझे नाइन तक चलना है ऊपर। तो नाइन चलने के लिए जो टेन है, टेन से जस्ट दो, दो यूनिट नीचे आ जाऊंगा मैं, दो डिविजन्स, क्योंकि दो डिवीजन का मतलब है एक। तो यहाँ पे टेन हो गया, तो नीचे जब मैं दो बॉक्स नीचे आऊंगा तो वो वैल्यू मेरी नाइन होगी। मैं लिख भी देता हूँ यहाँ पे, ये टू हो गया, फोर हो गया और ये हो गया थ्री और ये नाइन, ये इसके कोऑर्डिनेट्स हो गए। फिर है फोर और सिक्सटीन, तो फोर साइड पे चलना है मेरे को और यहाँ से मुझे ऊपर सिक्सटीन तक चलना है। तो सिक्सटीन आएगा फिफ्टीन के आगे, तो फिफ्टीन तो सारा सारा सामने दिख रहा है और इससे दो यूनिट ऊपर ये मेरा सिक्सटीन हो जाएगा। तो ये वैल्यू होगी फोर सिक्सटीन। फिर है फाइव ट्वेंटी फाइव, तो स्क्वायर के साइड वाले एक्सिस पे हम फाइव पे जाएंगे और यहाँ से हमें ऊपर चलना है ट्वेंटी फाइव तक। ये ट्वेंटी फाइव होगा, इसके जस्ट सामने ये पॉइंट आ गया, तो इस पॉइंट का नाम होगा, कोऑर्डिनेट्स इसके हो गए फाइव ट्वेंटी फाइव। फिर है सिक्स थर्टी सिक्स, तो यहाँ सिक्स है साइड पे, अब थर्टी सिक्स तक चलना है तो ऊपर चलते हैं। थर्टी फाइव मुझे दिख रहा है ग्राफ पे साफ, थर्टी फाइव के ऊपर दो छोटी यूनिट जो है ये मेरे वन के बराबर है, तो थर्टी फाइव यहाँ हो गया, थर्टी सिक्स यहाँ पे हो गया, ये हो गया सिक्स थर्टी सिक्स।
तो ये तो होगी इसकी प्लॉटिंग। अब ग्राफ बनाने के लिए आपको लाइन बनानी होगी। मैं देख रहा हूँ कि ये जो डॉट्स है ना बिल्कुल सीधे नहीं आ रहे हैं, तो मुझे इसे फ्री हैंड ही बनाना पड़ेगा ऐसे। ये मैंने जोड़ दिया, ये मैंने जोड़ दिया, ये पॉइंट मैंने जोड़ दिया और ये पॉइंट मैंने जोड़ दिया। अब क्योंकि ये सीधी लाइन नहीं आई है तो ये एक लीनियर ग्राफ नहीं है। क्वेश्चन में आपसे पूछा है is it a linear graph, तो आपका जवाब होगा नो। क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।